कमलनाथ सरकार स्मार्ट गौशाला बनाने जा रही है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। कमलनाथ सरकार अपने ड्रीम प्रोजेक्ट के तहत स्मार्ट गौशाला बनाने जा रही है, जिसमें गायों के उठने बैठने तक से चारा खिलाने तक हर सुविधा आधुनिक होगी। देखिए इस रिपोर्ट में।
कमलनाथ सरकार विधानसभा चुनाव में जनता को दिए हर गांव में गौशाला के वचन को पूरा करने में जुट गई है। कमलनाथ सरकार अब गौवंश के लिए स्मार्ट गौशाला बनाने जा रही है। इस स्मार्ट गौशाला में गायों के उठने बैठने से लेकर चारा खाने तक के लिए हर सुविधा आधुनिक होगी। इसमें गायों के सोने और घूमने फिरने के लिए अलग-अलग क्षेत्र बनाए जाएंगे। उन्हें चारा देने से लेकर उनके गोबर और मूत्र संग्रह तक के लिए फिल्ट्रेशन प्लांट बनाने का प्लान है। यहाँ गाय से मिलने वाला गोबर से लेकर गाय की पूंछ के बाल तक इकट्ठा कर उसे देश विदेश में एक्सपोर्ट किया जाएगा। प्रदेश सरकार इसको लेकर योजना बनाने में जुट गई है। वहीं पशुपालन मंत्री लाखन सिंह यादव ने मीडिया से चर्चा के दौरान कहा कि कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव के दौरान जारी वचन पत्र में गायों के संरक्षण का वादा किया था, उसी को ध्यान में रखकर स्मार्ट गौशाला का प्लान तैयार किया गया है। वहीं मंत्री जी ने दावा किया कि आगामी दो सालों में कोई भी निराश्रित गाय आपको सड़क पर घूमती हुई नजर नहीं आएगी।
ये ये हाईटेक गौशाला, ये स्मार्ट गौशाला के नाम से ये मध्य प्रदेश में एक बाहर की कंपनी लॉन्च कर रही है। उस कंपनी के साथ हमारा ये एमओ हुआ है। एक गौशाला 11 करोड़ का प्रोजेक्ट है एक गौशाला का। मध्य प्रदेश में वो ती, तीन सौ गौशाला बनाना चाह रहे हैं और एक साल में 60 गौशाला उनका टारगेट है। और निश्चित तौर पर ये कंपनी जो यहाँ अगर इस तरह का ये अपने उसमें मुहिम में सक्सेस होते तो मध्य प्रदेश के लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा। ख़ास तौर पर ऐसा निराश्रित गौवंश जिसका इस दुनिया में कोई धनी डोरी नहीं है, ऐसे निराश्रित गौवंश को बहुत ज़्यादा संबल मिलेगा और उनको संधारण मिलेगा। गौमूत्र से बहुत सारे प्रोडक्ट बना रहे हैं, दवाइयाँ बना रहे हैं, गौ गोबर से बना रहे हैं। गाय की जो पूंछ होती है, पूंछ का जो लास्ट वाले जो बाल होते हैं वो टाइट बाल होते हैं, उनसे भी कुछ प्रोडक्ट वो बना रहे हैं। उनका बड़ा प्लानिंग है, बड़े प्रोडक्ट वो तैयार करेंगे जो इंडिया के अलावा बाहर भी एक्सपोर्ट। अभी इस मैटर पे हमारा जब वो एम ओ यू की चर्चा उनके साथ हुई थी, हमारी जब सिटिंग उनके साथ हुई थी, तो उस समय हमने मैंने ये प्रश्न किया था उनसे, मैंने कहा आपका क्या टारगेट है, मध्य प्रदेश सरकार से आप सिर्फ लैंड चाहते हो, बाकी सारा इन्वेस्टमेंट आपका रहेगा, तो मैंने कहा आप इसका रिफंड क्या करेंगे?
तो उन्होंने मुझे बताया कि जो मेरी थोड़ा जिज्ञासा हुई, मैंने कहा इतना पैसा जी एक गौशाला को 11 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, माने हाईटेक बहुत ज़बरदस्त टेक्निक ढंग से वो उसको बनाने जा रहे हैं। तो मैंने उन्होंने कहा कि हम लोग ऐसे प्रोडक्ट यहाँ से तैयार करेंगे जो बाहर भी एक्सपोर्ट होंगे, बहुत सारी चीज़ों, चाहे वो मेडिसिन के हों, चाहे लोगों के लिए हेल्थ के लिए।
कुल मिलाकर एक गौशाला की लागत 11 करोड़ आएगी, जबकि पूरे प्रदेश में ऐसी 300 गौशालाएं बनाई जाएंगी। सरकार ने गौशाला को लेकर विस्तृत योजना तैयार की है। साथ ही उत्पादों को देश के साथ विदेशों में निर्यात करने के तौर तरीके भी तलाशने की कोशिश की जा रही है। यह सब राज्य के पशुपालन विभाग की ओर से किया जा रहा है। Bureau report, MP news, Bhopal.